नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको सुना रही हूँ श्रीमद् Bhagwat Puran, तो ज़रूर सुनना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। बोलो श्री कृष्ण भगवान की जय हो, जय जय श्री राधे रानी की जय हो। और आज का हमारा अध्याय है उद्धव जी का विदुरजी से विदा होकर बदरिकाश्रम में जाकर शरीर का त्याग करना। बोलो श्री हरि श्री हरि, जय जय श्री राधे। श्री सुखदेव जी बोले, हे राजन, इसके बाद उद्धव जी ने विदुर जी से कहा, हे भ्राता, अब मुझे जाने की आज्ञा दो, क्योंकि मैं बद्री नारायण को जाना चाहता हूँ। भक्त उद्धव के यह वचन सुनते ही विदुर जी विदुर जी के नेत्रों में जल भर आया। वे बोले, हे उद्धव जी, भगवान मुरली मनोहर ने पृथ्वी पर अवतरित होकर समस्त संसार में अपने प्रताप एवं यश को चंद्रमा के प्रकाश की तरह फैला दिया है और धर्म तथा गौ ब्राह्मणों की रक्षा करने के बाद वे अपने गोलोक धाम को पधार गए हैं। बोलो श्री हरि, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे। हम लोगों ने अपने अज्ञान एवं दुर्भाग्य के कारण ही उनकी महिमा को नहीं जाना। तुम तो आठों याम सदैव तुम तो आठों याम सदैव उनके समीप ही रहते थे, परंतु उनकी माया ऐसी प्रबल थी कि तुम भी उनको न जान सके। बोलो श्री हरि श्री हरि, जय श्री कृष्णा, जय जय श्री राधे। इस कारण निश्चय ही यह जानना चाहिए कि भगवान श्री नंद नंदन की कृपा के बिना उनके कर्म को कोई भी नहीं जान सकता। यदि मुझ जैसा व्यक्ति तुम जैसे हरि भक्तों की से तुम जैसे हरि भक्तों की ही सेवा में रहे तो भी जन्म सफल हो सकता है। बोलो जय जय श्री राधे। परंतु भगवान श्री श्याम सुंदर परंतु भगवान श्री श्याम सुंदर की कृपा के बिना हरि भक्तों का सत्संग सहज भी नहीं मिलता। बोलो जय जय श्री राधे। किसी पूर्व जन्म के पुण्य के कारण ही मुझे यहाँ तुम जैसी हरि भक्त के दर्शन मिले हैं। सूत जी ने शौनकादिक ऋषियों से और ऋषि सूत जी ने शौनकादिक ऋषियों से और श्री सुखदेव जी श्री सुखदेव जी ने राजा परीक्षित से कहा। इस तरह आपस में बातचीत करने के बाद विदुर जी ने उद्धव जी ने विदुरजी से विदा होकर बद्रिकाश्रम को प्रस्थान किया और वहां पहुंचकर भगवान श्री श्याम सुंदर श्री कृष्ण चंद्र जी के चरण कमलों का स्मरण करते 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 हुए योगाभ्यास द्वारा अपना देह त्याग कर भगवान के परम धाम को प्राप्त किया। बोलो जय जय श्री राधे, श्री हरि बोल हरि बोल, जय जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा राधे।